हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की एक क्विज जो ली गई है क्लास ट्वेल्थ के चैप्टर नंबर टेन और पार्ट का नाम है उपनिवेशवाद और देहात यानी कि Colonialism and the countryside. और इस क्विज की श्रृंखला में ये चौथा पार्ट हम आपको यहाँ पेश कर रहे हैं और इसमें हम आपको देंगे दस बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल जो कि परीक्षाओं में बार-बार पूछे जाते रहे हैं। इससे पहले के अगर तीन पार्ट आपने नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन में जाके लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। हम तो शुरू करते हैं क्विज़ को। तो पहला क्वेश्चन है, उक्त चित्र किस संथाल विद्रोह के नेता का है? यानी कि यहाँ जो ये चित्र दिया गया है एनसीईआरटी बुक से ही ये लिया गया है, तो ये किस संथाल विद्रोह के नेता का है? यानी कि the above picture is of the leader of which Santhal rebellion. तो ऑप्शन ए है कान्हू मांझी, बी है चाँद मांझी, सी है सिंधु मांझी और डी है भैरव मांझी। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से ये कौन से व्यक्ति हैं जिन्होंने संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया था। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है सी, सिंधु मांझी। तो ये चित्र जो है सिंधु मांझी का है जिन्होंने संथाल विद्रोह का नेतृत्व किया था। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर दो है, संथालों को ये क्यों लगा कि जिस भूमि को उन्होंने बड़ी मेहनत के बाद खेती योग्य बनाया था और वो उनके हाथों से निकलने वाली है? Why did Santhals feel that the land which they had cultivated after hard work is now coming out of their hands? तो ऑप्शन ए, सरकार ने भारी कर लगा दिए थे यानी कि government imposed heavy taxes. B है साहूकार बहुत ऊंची दर पर कर्ज दे रहे थे और अदायगी न होने की दशा में जमीनों पर कब्जा कर रहे थे, यानी कि the moneylenders were giving loans at a very high rate and in the event of non payment they were taking possession in of the land. और सी है जमींदार लोग दामिनको की जमीन पर दावा कर रहे थे, the landlords were claiming the land of दामिनको। और डी है उपरोक्त सभी यानी कि ऑल ऑफ द अबव। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर सही है, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है डी, उपरोक्त सभी यानी कि ऑल ऑफ द अबव। तो संथालों को जो उन्होंने बड़ी मेहनत के साथ ज़मीन विकसित की थी, जो ब्रिटिश कंपनी ने उनको कृषि के लिए दी थी raj mahal ki pahadiyan की तलहटी में, जिसे दामिन को कहते थे, तो उनको उन्होंने बहुत मेहनत से डेवलप किया ताकि वहाँ पे खेती की जा सके। लेकिन जैसे ही ये भूमि कृषि योग्य हुई, सरकार ने उन पे भारी कर लगा दिए और साथ ही साथ जब भी इनको ज़रूरत पड़ती थी कर्ज की तो साहूकार लोग इनको बहुत ऊंची दर पे कर्ज दिया करते थे और वो क्योंकि कर्ज अदा नहीं कर पाते थे ऊंची दर होने की वजह से, इसीलिए जो है उनकी ज़मीनों पर साहूकार लोग कब्जा करने लग गए और ज़मींदार लोग भी दामिनको की ज़मीन पर अपना दावा पेश करने लग गए थे कि ये ज़मीन उनकी है। तो इस तरह से तीनों ही वजहों से उनको लग रहा था कि ये ज़मीन जो उन्होंने बड़ी मेहनत से विकसित की थी वो उनके हाथ से निकल जाएगी। क्वेश्चन नंबर तीन है, तेईस फरवरी अठारह सौ छप्पन को इलस्ट्रेटेड लंदन न्यूज़ में प्रकाशित चित्र ने डैश के प्रति यानी कि किसी समुदाय विशेष के प्रति धारणा को बदल दिया। उनके गांव उन्हें नीरव और शांत के स्थान पर नृशंस और बर्बरतापूर्ण कृत्यों के स्थान बन गए। यानी कि the portrait published in the Illustrated London News on twenty third February eighteen fifty six changed the perception of dash their village become places of brutal and barbaric acts in place of quiet and calm. तो आपको बताना है कि वो कौन लोग थे। तो ऑप्शन ए है pahadiya, बी है संथाल, सी है भील और डी है खोड़। तो आपको बताना है कि किनके प्रति उनकी धारणाएं लंदन के लोगों की बदल गई थी। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है बी संथाल। तो संथालों के गांव जो पहले उनके चित्र जो छपते थे वहाँ के न्यूज़पेपर्स में, उनमें वो शांत और नीरव दिखाई देते थे, लेकिन जब इस प्रकार के चित्र छपने लगे तो लोगों के मन में वो शांत और नीरव वाली धारणा बदल गई और उसके स्थान पर उन्हें ये सब जो है नृशंस और बर्बरतापूर्ण लोग लगने लग गए थे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर चार, संथालों ने किस समय यह महसूस किया कि अब विद्रोह का समय आ गया है? यानी कि at what time did the Santhal realise that the time of rebellion has come. तो ऑप्शन ए है 1830 के दशक में यानी कि इन द 1830s, बी है 1840 के दशक में यानी कि इन द 1840s और सी है 1850 के दशक में यानी कि इन द 1850s और डी है 1860 के दशक में यानी कि इन द 1860s। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है सी 1850 के दशक में, यानी कि 1850 के दशक तक आते आते उनको ये लगने लग गया था कि अब पानी सिर से ऊपर जा चुका है और अगर उन्होंने अभी ईस्ट इंडिया कंपनी के खिलाफ विद्रोह नहीं किया तो वो सारी ज़मीनें जो बड़ी मुश्किल से उन्होंने विकसित की हैं उनके हाथों से निकल जाएंगी। अब क्वेश्चन नंबर पाँच है, संथाल विद्रोह को कुचल देने के बाद संदिग्ध व्यक्तियों को पकड़ लिया गया और गांवों में आग लगा दी गई। जलते हुए गांवों के चित्र ब्रिटेन की जनता को दिखाने के लिए अखबारों में क्यों छपवा दिए गए? तो जैसा कि आप ये इस चित्र में देख रहे हैं कि यहाँ पर संथाल विद्रोह को जब कुचल दिया गया तो उसके बाद जो है वहाँ पर जितने भी संदिग्ध लोग थे उनको पकड़कर जो है अधिकारी ले गए और उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया, बंदी बना लिया गया और गांवों में जो संथालों के गांव थे उनमें आग लगा दी गई और उनके चित्र जो हैं अखबारों में, जैसे कि आप यहाँ देख रहे हैं धुआं निकल रहा है, ये जलते हुए गांवों के हैं, तो ये चित्र जो है वहाँ के ब्रिटेन के अखबारों में क्यों छपे, तो उसके बारे में आपको बताना है। After crushing the Santhals rebellion, suspicious persons were captured and villages were set on fire. Why were the images of burning villages printed in the newspapers to show the public of Britain? तो ऑप्शन ए है कंपनी के अत्याचारों को दर्शाने के लिए, यानी कि to show the atrocities of the company. B है ब्रिटिश शक्ति को दर्शाने के लिए, यानी कि to show British power. C है कंपनी को ब्रिटेन में बदनाम करने के लिए, यानी कि to discredit the company in Britain. और डी है भारतीयों की दुर्दशा दर्शाने के लिए, यानी कि to show the plight of Indians. तो आपको बताना है कि किस वजह से इस प्रकार के से संथालों के जलते हुए गांवों के चित्र वहाँ के अखबारों में छापे गए, तो उसकी क्या वजह थी, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है बी, ब्रिटिश शक्ति को दर्शाने के लिए, यानी कि ब्रिटिश की जो कि पूरी दुनिया पे उस समय शासन कर रहे थे, तो वो अपनी शक्ति को दर्शाना चाहते थे, वो ये बताना चाहते थे कि ब्रिटिश जो हैं वो अपराजय हैं और उनका कोई भी विद्रोह करे वो उसे कुचल देंगे और इस और उसको जो है निर्दयता से दबा दिया जाएगा। तो वो अपने ब्रिटेन की जनता को ये दिखाना चाह रहे थे कि भारत में सब कुछ हालात जो हैं उनके काबू में आ गए हैं, तो यही सब अपनी ब्रिटिश शक्ति को दर्शाने के लिए उन्होंने छपवाए थे। क्वेश्चन नंबर छः है, संथाल कैदियों को ले जाते हुए हाथी पर बैठा विजय गर्वित ब्रिटिश अधिकारी। यहाँ देख रहे हैं आप, ये हाथी पर बैठा हुआ गर्व से सीना चौड़ाए हुए जो ब्रिटिश अधिकारी है, और साथ ही साथ घोड़े पर बैठकर हुक्का गुड़गुड़ाता अधिकारी, ये घोड़े पर बैठकर हुक्का गुड़गुड़ाता हुआ जो ये अधिकारी है का चित्र क्या संदेश दे रहा है, यानी कि क्या मैसेज मिल रहा है इससे। British officer seated on the elephants carrying Santhal prisoners, and what is the picture of the hookah gargling officer sitting on a horse? तो ऑप्शन ए है ब्रिटिश जनता को अपनी ताकत के बारे में आश्वस्त करना, यानी कि to reassure the British public about its power. B है ब्रिटिश अधिकारी बहुत बहादुर थे, यानी कि British officers were very brave. C भारतीय जनता बहुत कमज़ोर है, Indian public is very weak. और डी है ब्रिटिश अधिकारी कुशल प्रशासक हैं, यानी कि British officers are skilled administrators. तो आपको बताना है कि ये चित्र जनता में क्या मैसेज दे रहा था, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है ए, यानी कि ब्रिटिश जनता को वो अपनी ताकत के बारे में आश्वस्त करा रहे थे कि हमने देखो ये संथाल विद्रोह जो है कुचल दिया है और जो, जो भी विद्रोही थे उनको कैद कर लिया है, और जो गर्व से फूला हुआ और आराम से हुक्का गुड़गुड़ाता हुआ जो अधिकारी जा रहा है वो ये बता रहा है कि हम बिल्कुल निश्चित हैं कि अब दोबारा से ऐसा कुछ नहीं होगा। ये इस अपनी निश्चितता और विजय को दिखाने के लिए ये चित्र जो है ये मैसेज दे रहा था ब्रिटेन की जनता को कि ब्रिटेन की ताकत जो है उसको बारे में उन्हें निश्चित हो जाना चाहिए कि वो भारतीयों को हमेशा दबा कर रखेंगे। ऐसा ये चित्र को छापते टाइम उनके मन में विचार रहा होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, संथाल विद्रोह कब हुआ, यानी कि when did the Santhal rebellion happen. तो ऑप्शन ए है कि अठारह सौ तिरपन से चौवन, यानी कि 1853 टू 54। बी है अठारह सौ चौवन से पचपन, यानी कि 1854 टू 55। सी है 1855 से 1856, यानी कि 1855 टू 56। और डी है 1856 से सत्तावन, यानी कि 1856 टू 57। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से वो कौन सा काल है जिस काल के अंदर संथाल विद्रोह हुआ। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है सी, 1855 से छप्पन। क्वेश्चन नंबर आठ है, संथाल विद्रोह के बाद 5500 वर्ग मील का क्षेत्र भागलपुर और वीरभूमि जिलों से लेकर किस नए जिले का निर्माण किया गया, यानी कि after the Santhal rebellion area of 5500 square miles was created from Bhagalpur and Birbhum district, which new district was created. तो ऑप्शन ए है 24 परगना, यानी कि 24 परगना, बी है pahadiya परगना, सी है संथाल परगना और डी है रायपुर। तो आपको बताना है कि संथाल विद्रोह के बाद किस नए जिले का निर्माण किया गया, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब।
तो इसका जो सही जवाब है वो है सी, संथाल परगना। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, ये चित्र में संथाल परगना दिखाया गया है। तो इसका निर्माण जो है 5500 वर्ग मील जमीन भागलपुर और वीरभूमि जिलों से लेकर इस नए जिले का निर्माण किया गया था, ताकि यहाँ पर संथालों की समस्याओं को उनके हिसाब से हल किया जा सके। क्वेश्चन नंबर 9 है, ब्रिटिश यात्री बुकानन जब किसी भूदृश्य को देखता था तो उसके बारे में क्या लिखता था? What would a British traveller Buchanan write about when he saw a landscape? तो ऑप्शन ए है वहाँ क्या-क्या फेरबदल करके उनको कैसे अधिक उत्पादक बनाया जा सकता है, यानी कि what can be done to make it more productive by alternating there. और बी है कौन से पेड़ काटे और कौन से उगाए जा सकते हैं, यानी कि which trees can be cut and which can be grown. और सी है वहाँ कौन सी नई फसलें उगाई जा सकती हैं, यानी कि what crops can be grown there. और डी है उपरोक्त सभी, यानी कि ऑल ऑफ द अबव। तो जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं, यहाँ पर raj mahal ki pahadiyan का जो भूदृश्य आपको दिखाया गया है। तो बुकानन, फ्रांसिस बुकानन जो ब्रिटिश यात्री थे और वो जो है कंपनी की नौकरी करते थे और उनका जो उद्देश्य होता था अलग-अलग स्थानों पे घूमकर वहाँ के बारे में जानकारी एकत्र करना, तो वो जो है क्या-क्या वहाँ पर देखते थे और उनके बारे में क्या लिखते थे, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका सही जवाब है डी, उपरोक्त सभी, यानी कि ऑल ऑफ द अबव। तो इसका मतलब ये है कि जब बुकानन कहीं पे जाते थे और उनकी पैनी नज़रें जो हैं ये देखती रहती थी कि वहाँ की जो भूमि है, वहाँ की जो ज़मीन है, उसमें, अ, क्या वहाँ की खासियत है, उनमें क्या-क्या फेरबदल किए जाएं और उन पर कौन सी नई फसलें उगाई जा सकती हैं, कौन से नए पेड़ लगाए जा सकते हैं और किन पेड़ों को काट कर उनकी लकड़ी जो है काम में ली जा सकती है या वहाँ पे खेत बनाए जा सकते हैं। और इसके साथ ही साथ वो ये भी देखते थे कि वहाँ की भूमि जो है किन फसलों के लिए उपयोगी है। तो ये सारी चीज़ों की वो रिपोर्ट बनाया करते थे। अब, अब इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10, बुकानन ने आर्थिक दृष्टि से ईस्ट इंडिया कंपनी को क्या लाभ पहुंचाया, यानी कि what did Buchanan financially benefited the East India Company. तो ऑप्शन ए है मूल्यवान पत्थरों और खनिजों को खोजने में मदद की, यानी कि helped find valuable stones and minerals. B है नमक और कच्चा लोहा निकालने की स्थानीय विधियों का निरीक्षण किया, यानी कि observed local method of extracting salt and cast iron.
सी है कृषि और वन संपदा को और अधिक उत्पादक बनाने का प्रयास किया, यानी कि efforts to make agriculture and forestry more productive. और डी है उपरोक्त सभी, यानी कि ऑल ऑफ द अबव। तो आपको बताना है कि फ्रांसिस बुकानन ने अपने, जो कि एक ब्रिटिश यात्री था, ईस्ट इंडिया कंपनी का नौकर था, ईस्ट इंडिया कंपनी को आर्थिक लाभ पहुंचाए, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका सही जवाब है डी, उपरोक्त सभी, यानी कि ऑल ऑफ द अबव। यानी कि उन्होंने जब भी किसी स्थान की यात्रा की तो वहाँ की सारी भू संपदाएँ और वहाँ पे जो भी कच्चा माल या मूल्यवान पत्थर, खनिज वगैरह मिल सकते थे या कृषि के किस प्रकार की जा सकती थी और वहाँ पे क्या जो भी उत्पादन हो सकता था, उन सब के बारे में वो रिपोर्ट तैयार करते थे। और इस तरह से जो है उन्होंने कंपनी को तीनों तरीके से मदद की, आर्थिक मदद पहुंचाई, यानी कि मूल्यवान पत्थरों और खनिजों को खोजने में मदद की, और नमक और कच्चा लोहा निकालने की जो वहाँ की लोकल विधियाँ होती थी, स्थानीय विधियाँ होती थी, उनका निरीक्षण किया और उनमें सुधार की गुंजाइशें ढूंढी और या उनसे कुछ सीखने की कोशिश की। और साथ ही साथ कृषि और वन संपदा को भी अधिक उत्पादन बनाने का उन्होंने प्रयास किया ताकि अधिक उत्पादन होने पर कंपनी को अधिक लाभ पहुंचाया जा सके। तो इस प्रकार से ये तीनों ही कारण ए बी सी ठीक है। इसके साथ ही ये क्विज समाप्त हुई। आपने जो इसको देखने के लिए अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। अपना स्कोर कैलकुलेट करके कमेंट बॉक्स में बताइए कि 10 में से आपको कितने अंक मिले हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक का बटन दबाएं और अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो रेड बटन दबा के सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि और लोग भी इसका लाभ उठा सकें। धन्यवाद।